अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यानी international date line. ये एक काल्पनिक रेखा है जो कि प्रशांत महासागर के बीचों बीच 180 डिग्री देशांतर पर उत्तर से दक्षिण खींची गई है। इस रेखा का निर्धारण अठारह में वॉशिंगटन में हुई एक भूगोलवेत्ताओं की कॉन्फ्रेंस में किया गया था। इस रेखा के निर्धारण का श्रेय प्रोफेसर डेविडसन को दिया जाता है। इस रेखा के पूरब पश्चिम स्थित दो निकटतम बिंदुओं के बीच समयांतराल सर्वाधिक 24 घंटा का होता है। इस रेखा पर तिथि का परिवर्तन किया जाता है। पश्चिमी गोलार्ध से पूर्वी गोलार्ध में प्रवेश करते समय यदि कोई जहाज़ इस रेखा को पार करता है तो वो अपनी लॉग बुक में एक तिथि की वृद्धि कर लेगा। और यदि पूर्वी गोलार्ध से पश्चिमी गोलार्ध में प्रवेश करते समय इस रेखा को पार करता है तो वो लॉग बुक में अंकित तिथि में एक तिथि की घटोत्तरी कर लेगा, ताकि तिथि की विषमता दूर हो जाए। अर्थात इस रेखा का निर्धारण दोनों गोलार्धों के बीच व्याप्त तिथि की विषमता को दूर करने के लिए किया गया है। ये रेखा बेरिंग जलडमरूमध्य से होकर गुजरती है। बेरिंग जलडमरूमध्य उत्तरी एशिया को उत्तरी अमेरिका के अलास्का से पृथक करता है तथा आर्कटिक एवं प्रशांत महासागर को जोड़ता है। ये रेखा दक्षिणी गोलार्ध में न्यूजीलैंड और फिजी के पास तथा उत्तरी गोलार्ध में एल्यूशियन द्वीप तथा साइबेरिया के पास पूरब या पश्चिम की ओर मोड़ी गई है। अर्थात ये सीधी रेखा होती तो उपर्युक्त स्थानों या देशों में एक ही स्थान पर पूरब पश्चिम भिन्न भिन्न तिथि होती, जो कि अव्यवहारिक होता। चूँकि 180 डिग्री देशांतर विभिन्न देशों के बीच से गुजरता है, यदि इसी 180 डिग्री देशांतर को पूरी तरह से अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना जाता, इसको कहीं भी मोड़ा न जाता, तो उन देशों में जहाँ ये अंदर से गुजर रही है वहाँ पर दो दो तिथियाँ हो जाती, जिसको उन देशों द्वारा मैनेज करना बहुत ही चैलेंजिंग होता। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को केवल समुद्र से गुजारा गया है। पृथ्वी पश्चिम से पूरब की तरफ एंटी क्लॉकवाइज घूमती है। पृथ्वी पर दिन की शुरुआत अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा से मानी जाती है।
अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पास पूर्वी गोलार्ध में स्थित प्रथम देश टोंगा है, जहाँ से नया दिन प्रारंभ होता है। अब चूँकि पृथ्वी लघ्वक्ष गोलाभ है, अतः पृथ्वी को अपने अक्ष यानी एक्सिस पर एक पूरा चक्कर लगाने के लिए 360 डिग्री घूमना पड़ेगा, तभी एक दिन पूरा होगा। अतः एक दिन या 360 डिग्री बराबर 24 घंटा। इसको अगर हम और आगे ले जाएँ तो एक घंटा बराबर 360 बटा 24 अर्थात 15 डिग्री, यानी 15 डिग्री बराबर एक घंटा। इसको अगर और भी आगे ले जाएँ तो एक डिग्री बराबर एक घंटा यानी 60 मिनट बटा 15 डिग्री अर्थात 4 मिनट। अतः हमें प्राप्त हुआ एक डिग्री बराबर चार मिनट। इसका तात्पर्य है कि एक डिग्री देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को चार मिनट का समय लगता है। आइए कुछ देशों का उदाहरण समझने का प्रयास करें कि किन देशों में किसके बाद सूर्योदय होता है। चूँकि पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है, अतः सबसे पहले टोंगा में सूर्योदय होगा, फिर इसके बाद इसके आसपास के देशों में, फिर भारत में, फिर ईरान में, फिर अलास्का में। अब अलास्का के बाद अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पार करेंगे तो फिर से टोंगा आ जाएगा। चूँकि अलास्का अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पास पश्चिमी गोलार्ध में है, अर्थात पृथ्वी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पूर्वी गोलार्ध से अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पश्चिमी गोलार्ध तक में 360 डिग्री का चक्कर पूरा कर लेगी तो एक दिन पूरा हो जाएगा। एक और उदाहरण के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पास पूर्वी गोलार्ध में रूस है तथा पश्चिमी गोलार्ध में अलास्का है। माना कि अलास्का में 30 दिसंबर है तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के पास पूर्वी गोलार्ध रूस में एक दिन ज्यादा यानी 31 दिसंबर होगा और न्यू ईयर पार्टी चल रही होगी। यदि कोई अलास्का का व्यक्ति चाहे तो रूस जाकर ये न्यू ईयर पार्टी सेलिब्रेट कर सकता है और ठीक एक दिन बाद जब रूस में एक जनवरी हो जाएगी तब अलास्का में 31 दिसंबर होगा और वहां न्यू ईयर पार्टी चल रही होगी। ठीक उसी तरह यदि कोई रूस का व्यक्ति चाहे तो अलास्का जाकर न्यू ईयर पार्टी सेलिब्रेट कर सकता है।
यहीं पर एक और कॉन्सेप्ट समझने का प्रयास करते हैं। यदि कोई रूस का व्यक्ति 31 दिसंबर को अलास्का चला जाए तो वहां पर उसको 30 दिसंबर मिलेगा और 30 दिसंबर पूरा होने के बाद 31 दिसंबर आएगा। चूंकि वह 31 दिसंबर रूस में जी चुका है और अलास्का में उसको 31 दिसंबर फिर से जीने के लिए मिल जाएगा, अतः उसको एक दिन का फायदा हो जाएगा। लेकिन यदि कोई अलास्का का व्यक्ति 31 दिसंबर को रूस चला जाए तो वहां पर उसको 1 जनवरी मिलेगा, अर्थात एक दिन पूरा का पूरा उसका नुकसान हो जाएगा।